दोस्तों नमस्कार, आज के जीके क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यदि आप छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी में हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 2022 के ओल्ड प्रश्न पत्र हिंदी। तो दोस्तों इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य क्या है? ऑप्शन ए है श्री कृष्ण के अनेकों नाम है, और ऑप्शन बी में है मैं गाने की कसरत कर रहा हूँ, और ऑप्शन सी है इस समय आपकी आयु 40 वर्ष की है, और ऑप्शन डी है साहित्य और जीवन का अभिन्न संबंध है। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, साहित्य और जीवन का अभिन्न संबंध है। दोस्तों अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में भाषा संबंधी कौन सा संसाधन सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है? तो ऑप्शन ए है कंप्यूटर, ऑप्शन बी है बाल साहित्य, ऑप्शन सी है समाचार पत्र, और ऑप्शन डी है टेलीविज़न। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा टेलीविज़न। तो अगला प्रश्न है, उपसर्ग युक्त शब्द है। ऑप्शन ए भिक्षुक, ऑप्शन बी है परिधि, ऑप्शन सी है मृगया, और ऑप्शन डी है इच्छा। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी परिधि। साथियों अगला प्रश्न है, कौन सा प्रश्न कक्षा में बहुभाषिकता को परिभाषित करता है? तो ऑप्शन ए है तुम्हारी बड़ी बहन का क्या नाम है, और ऑप्शन बी में है अच्छी लगने वाली महक को क्या कहते हैं, और ऑप्शन सी है तुम्हारे घर में तुमने क्या खाया, और ऑप्शन डी है माँ को अपनी अपनी भाषा में क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, माँ को अपनी अपनी भाषा में क्या कहते हैं। अगला प्रश्न में जाते हैं, सामान्यतः बालक ध्वनि को सुनकर प्रतिक्रिया देना प्रारंभ कर देता है। तो ऑप्शन ए है 8 से 10 माह में, और ऑप्शन बी में है 6 से 7 माह में, और ऑप्शन सी है 2 से 3 वर्ष में, और ऑप्शन डी है 4 वर्ष में। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 6 से 7 माह में। अगला प्रश्न है, ध्वनियों के मेल से बने सार्थक वर्ण समुदाय को क्या कहते हैं? तो ऑप्शन ए है अक्षर, और बी में है अर्थ, और सी में है शब्द, और डी में है वाच्य। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, शब्द। तो दोस्तों अगला प्रश्न में जाते हैं, निम्न स्वरों में ह्रस्व स्वर कौन सा है? ऑप्शन ए है अ, और बी में है आ, और सी में है उनके उ, और डी में है ऐना के ऐ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अगला प्रश्न है, निम्न शब्दों में तत्सम शब्द है। ऑप्शन ए है वत्स, ऑप्शन बी खेत, सी पिता और डी राय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए वत्स। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में सही पदक्रम है? तो ऑप्शन ए है लड़का पुस्तक पढ़ता है, और ऑप्शन बी में है पुस्तक लड़का पढ़ता है, और ऑप्शन सी है लड़का पढ़ता है पुस्तक, और ऑप्शन डी है पढ़ता लड़का पुस्तक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लड़का पुस्तक पढ़ता है। अगला प्रश्न में जाते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में से संदेहवाचक वाक्यों को पहचानिए। तो ऑप्शन ए दिया है तुम खाओ, और बी में है क्या तुम खा रहे हो, और ऑप्शन सी है उसने खा लिया होगा, और ऑप्शन डी में है यदि तुम खाओ तो मैं भी खाऊं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उसने खा लिया होगा। तो अगला प्रश्न है, अनुस्वार युक्त शब्द है। ऑप्शन ए है कार्य, ऑप्शन बी में है अग्र, ऑप्शन सी में है अंगूर और ऑप्शन डी में है गांव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अंगूर। अगला प्रश्न है, निम्न में से बहुव्रीहि समास युक्त शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है चतुरानन, ऑप्शन बी है चौलड़ी और ऑप्शन सी है सटरस और ऑप्शन डी में है सतखंडा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न में जाते हैं, जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। ऑप्शन ए है बुढ़ापा और बी में है लोहा और सी में है पहाड़ और डी में है दल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पहाड़। अगला प्रश्न है, उतर गई लोई तो क्या करेगा कोई, लोकोक्ति का अर्थ होता है। तो ऑप्शन ए में है सम्मान नष्ट हो जाने के बाद फिर किसकी चिंता, और ऑप्शन बी है आकार की रोटी न बनाना, और सी में है नीचे गिर जाना और डी में है नीच कर्म करना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सम्मान नष्ट हो जाने के बाद फिर किसकी चिंता करना। दोस्तों अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम क्या है? तो ऑप्शन ए है संस्कृत पाली प्राकृतिक अपभ्रंश अवहट्ट हिंदी, और ऑप्शन बी में है पाली प्राकृतिक संस्कृत अपभ्रंश अवहट्ट हिंदी, और ऑप्शन सी है पाली प्राकृत अपभ्रंश अवहट्ट संस्कृत हिंदी, और ऑप्शन डी है पाली संस्कृत प्राकृत अपभ्रंश अवहट्ट हिंदी। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए संस्कृत पाली प्राकृत अपभ्रंश अवहट्ट हिंदी।
तो दोस्तों अगला प्रश्न है, निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। तो ऑप्शन ए में है रोटी मत खाओ, ऑप्शन बी है तुम खा क्या रहे हो, और ऑप्शन सी है वह जो न करे सो थोड़ा, और ऑप्शन डी है उसने कुछ नहीं खाया। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, निशाचर का अनेकार्थी शब्द हो सकता है। तो ऑप्शन ए है उल्लू, और बी में है रजनी, और सी में है सेवार, और डी में है मेंढक। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा उल्लू। अगला प्रश्न है, जो कम बोलता है को एक शब्द में कह सकते हैं। तो ऑप्शन ए है अल्पभाषी, और बी में है मृदुभाषी, और सी में है वाचाल, और डी में है वक्ता। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए अल्पभाषी। अगला प्रश्न में जाते हैं, निरंतर शब्द का विलोम शब्द है। ऑप्शन ए चिंतन, और बी में है मनन, और सी में है नश्वर, और डी में है विचार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी नश्वर। अगला प्रश्न में जाते हैं, इनमें से कौन सी भाषा आकलन में सबसे कम प्रभावित तरीका है? तो ऑप्शन ए है कहानी कहना, और बी में है कहानी लिखना, और सी है घटना वर्णन, और डी है श्रुतिलेख। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी श्रुतिलेख। अगला प्रश्न में जाते हैं, बेफिक्री के लिए निम्न में से किस मुहावरे का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए है गिन गिरकर पैर रखना, और ऑप्शन बी है कछुआ चाल, और ऑप्शन सी है घोड़े बेचकर सोना, और ऑप्शन डी है नाक कटाना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी घोड़े बेचकर सोना। अगला प्रश्न है, निम्न में से द्विगु समास नहीं है। ऑप्शन ए है पंचवटी, और बी में है पसेरी, और ऑप्शन सी है त्रिभुवन, और ऑप्शन डी है चतुर्भुज। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी चतुर्भुज। तो अगला प्रश्न में जाते हैं, किस खेत की मूली मुहावरे का प्रयोग निम्न में से किस अर्थ में किया जाता है? तो ऑप्शन ए है स्वादिष्ट, और ऑप्शन बी है अधिकारहीन, और ऑप्शन सी है लंबी वस्तु, और ऑप्शन डी है सब्जी। तो इसका राइट आंसर होगा अधिकारहीन। अगला प्रश्न है, भाषा सीखने का प्रथम चरण कौन सा है? तो ऑप्शन ए है बोलना, और बी में लिखना, और सी है पढ़ना, और डी है सुनना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सुनना।
तो दोस्तों अगला प्रश्न है, हिंदी व्याकरण में कितने प्रकार के लिंग होते हैं? ऑप्शन ए चार और बी में है तीन और सी में है एक और डी में है दो। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा दो। अगला प्रश्न में जाते हैं, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली लोकोक्ति का अर्थ होता है? तो ऑप्शन ए है धनवान होना और ऑप्शन बी है असंभव होना और ऑप्शन सी में है उच्च और साधारण की तुलना और ऑप्शन डी है गुण के विरुद्ध नाम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उनका संबंध सूचित हो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है क्रिया और बी में है कारक और सी है क्रिया विशेषण और डी है संज्ञा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कारक। तो अगला प्रश्न है, भाषा विकास के प्रमुख चरण क्रमशः निम्न है। ऑप्शन ए है आंगिक, वाचिक, लिखित, यांत्रिक और ऑप्शन बी में है वाचिक, लिखित, यांत्रिक, आंगिक और ऑप्शन सी है लिखित, यांत्रिक, आंगिक, वाचिक और ऑप्शन डी में है यांत्रिक, आंगिक, वाचिक, लिखित। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। स्त्री का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए है गिरा और ऑप्शन बी में है वनिता और ऑप्शन सी है वागीसा और ऑप्शन डी है कंचन। तो इसका राइट आंसर होगा वनिता, ऑप्शन बी।
तो दोस्तों अगला है 2019 का ओल्ड पेपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, पढ़ना सीखना एक इंटरएक्टिव प्रक्रिया है क्योंकि इसमें शामिल होते हैं। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कई तरह के लोग व सामग्री के स्रोत शामिल होते हैं। दोस्तों।
दोस्तों अगला प्रश्न है, प्रश्नवाचक अव्यय न वाक्य के किस भाग में प्रयुक्त होता है? तो ऑप्शन एक है वाक्य के आरंभ में और बी में है वाक्य के मध्य में और सी है वाक्य के अंत में और डी है उपर्युक्त तीनों में। तो इसका राइट आंसर होगा वाक्य के अंत में। दोस्तों अगला प्रश्न है, भाषा सीखने का सही मनोवैज्ञानिक क्रम क्या है? तो ऑप्शन ए है सुनना, पढ़ना, बोलना, लिखना और ऑप्शन बी है बोलना, सुनना, पढ़ना, लिखना और ऑप्शन सी है सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना और ऑप्शन डी है सुनना, पढ़ना, लिखना, बोलना। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। रचना के अनुसार शब्द के वाक्य के कितने भेद हैं? तो ऑप्शन ए है तीन और बी में चार, सी में पाँच और डी में सात। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा तीन। अगला प्रश्न में जाते हैं, स्कूल जाने से पहले बच्चे क्या सीख चुके होते हैं? ऑप्शन ए बोलना, ऑप्शन में बी है लिखना और सी में है पढ़ना और डी में है उपर्युक्त में से तीनों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बोलना।
दोस्तों अगला प्रश्न है, शुक्र ग्रह को भोर का तारा और सांध्य तारा भी कहा जाता है। अर्थ ग्रहण की दृष्टि से इन तीनों के प्रयोगों के अर्थ वैभिन्य को किसी बच्चे को किस प्रकार सम, समझाना उचित होगा? तो ऑप्शन ए है मात्र संदर्भ की दृष्टि से, और बी में है मात्र बोध की दृष्टि से, और सी है संदर्भ एवं बोध दोनों की दृष्टि से, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा संदर्भ एवं बोध दोनों की दृष्टि से। तो अगला प्रश्न में जाते हैं, पतंग शब्द का अनेकार्थक है। ऑप्शन ए है चिट्ठी, और बी है सूर्य, और सी है चमक, और डी है चेष्टा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी सूर्य। दोस्तों अगला प्रश्न है, ओष्ठों की स्थिति के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, सी में तीन और डी में है चार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा दो। तो अगला प्रश्न में जाते हैं, परात किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन ए है चीनी, और बी में है देशज, और सी में है तुर्की, और डी में है पुर्तगाली। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा पुर्तगाली। दोस्तों अगला प्रश्न है, किस विदेशी विद्वान ने देशज शब्दों को मुख्य रूप से अनिवार्य स्रोत से संबंध माना है? तो ऑप्शन ए है ग्रियर्सन, और ऑप्शन बी है गार्सा दा तासी, और ऑप्शन सी है जॉन बीम्स, और ऑप्शन डी है जॉन लुइस। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जॉन बीम्स। तो अगला प्रश्न में जाते हैं, बच्चा अपने जन्म के बाद परिवार में जिस भाषा को सीखता है उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन ए है बोली, और बी में है मातृभाषा, और सी में है प्रादेशिक भाषा, और डी में है राजभाषा। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा मातृभाषा। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, अपवाद छोड़कर सभी बच्चों के मस्तिष्क को भाषा अधिग्रहण डिवाइस कहना उचित होगा, उपर्युक्त कथन है। ऑप्शन ए दिया है सही, और बी में है आंशिक सही है, और सी है गलत, और डी है आंशिक गलत है। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न में जाते हैं, विद्या प्रवीण किस समास का उदाहरण है? तो ऑप्शन ए है अधिकरण तत्पुरुष, और बी में है कर्म तत्पुरुष, और सी है संप्रदान तत्पुरुष, और डी है संबंध तत्पुरुष। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अधिकरण तत्पुरुष।
तो दोस्तों अगला प्रश्न है, मुहावरे के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन ए है यह स्वतंत्र वाक्य होता है, और ऑप्शन बी में है इसका क्षेत्र लोकोक्ति की तुलना में व्यापक होता है, और ऑप्शन सी है सामान्यतः इसका संबंध किसी कथा अथवा चिर सत्य से होता है, और ऑप्शन डी है यह वाक्यांश होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यह वाक्यांश होता है। प्रश्न है, संज्ञा के जिस रूप से संख्या का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है वचन, और बी है सर्वनाम, सी है विशेषण और डी है कारक। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वचन। अगला प्रश्न में जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अपठित गद्यांश के संबंध में गलत है? तो ऑप्शन ए है अपठित गद्यांश विषयक कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं, और बी है दिए गए अपठित गद्यांश का शीर्षक भी सामान्यतः पूछा जाता है, और ऑप्शन सी है अपठित गद्यांश का शीर्षक दिए गए अंश से पृथक होना चाहिए, और ऑप्शन डी है दिए गए अपठित गद्यांश से कुछ अंश के भाव स्पष्ट करने संबंधी प्रश्न भी सामान्यतः पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अपठित गद्यांश का शीर्षक दिए गए अंश के पृथक होना चाहिए। दोस्तों अगला प्रश्न है, मनुष्य को सदा मनुष्य ही होना चाहिए, यही उसका पहला कर्तव्य है और यही मनुष्यता है। अभाव के कष्ट और अपूर्णता की वेदना में हमें मनुष्य बनाता है। जिसने कभी दुख का अनुभव नहीं किया वह कभी दूसरों के दुख नहीं समझ सकता, पर दुख कतराता है एवं परपीड़ा निवारण ही मनुष्यता की सर्वोत्तम एवं सर्वोच्च अवस्था है। उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक निम्नलिखित में से कौन सा होगा? तो ऑप्शन ए है मनुष्य, और ऑप्शन बी है मनुष्यत्व, और ऑप्शन सी है मनुष्यता की चरमावस्था, और ऑप्शन डी है उपर्युक्त तीनों सही है। तो इसका राइट आंसर होगा उपर्युक्त तीनों सही है। दोस्तों अगला प्रश्न है, सुनने की निहित क्षमताओं में कौन सी क्रिया शामिल रहती है? तो ऑप्शन ए है स्मृति की सक्रियता, और बी में है अर्थ की रचना, और सी है बीच में टोकने पर नियंत्रण, और डी है उपर्युक्त तीनों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा उपर्युक्त तीनों। अगला प्रश्न है, उल्लंघन का संधि विच्छेद क्या है? तो ऑप्शन ए है उत धन लंघन, और बी है उधन लंघन, और सी है उतः धन लंघन, और डी है उत धन लंघन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए।
दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उपसर्ग वाले शब्दों का सही वर्ग चुनिए। ऑप्शन ए है अवज्ञा शक्ति बिच्छुक और ऑप्शन बी में दिया है लड़ाई परिजन सर्प और ऑप्शन सी में दिया है अपवन बचैया एकता और ऑप्शन डी में है अवज्ञा उप उपवन परिजन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी अवज्ञा उपवन परिजन। तो अगले प्रश्न में जाते हैं, मेहनत कोई करे लाभ कोई और उठाए, भावार्थ को बताने वाली लोकोक्ति कौन सी है? तो ऑप्शन ए में है एक अनार सौ बीमार और ऑप्शन बी है अंधा पीसे कुत्ता खाए और ऑप्शन सी है अपनी करनी पार उतरनी और ऑप्शन डी है हाथ सुमिरनी बगल कतरनी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अंधा पीसे कुत्ता खाए। दोस्तों अगला प्रश्न है, लौट कर आया हुआ के लिए एक शब्द है। तो ऑप्शन ए है अतिथि और ऑप्शन बी है आगत और ऑप्शन सी है प्रत्यागत और ऑप्शन डी है अनागत। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी प्रत्यागत। अगला प्रश्न में जाते हैं, संपूर्ण प्रजा अब शांतिपूर्ण एक दूसरे से व्यवहार करती है और जाति द्वेष क्रमशः घटता जाता है, यह वाक्य निम्नलिखित में से किस प्रकार का है? तो ऑप्शन ए है साधारण वाक्य और ऑप्शन बी है मिश्र वाक्य और ऑप्शन सी है संयुक्त वाक्य और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी संयुक्त वाक्य। अगला प्रश्न में जो है संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया को कहते हैं। तो ऑप्शन ए है प्रेरणार्थक क्रिया और ऑप्शन बी है सकर्मक क्रिया और ऑप्शन सी है नाम धातु और ऑप्शन डी में दिया है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा नाम धातु। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में भाववाचक संज्ञा है। तो ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल एक सुंदर राज्य है और बी में दिया है छोटा नागपुर में लोहे के भंडार है और सी में दिया है कमरे में चार खिड़कियां हैं और डी में दिया है भवन की सजावट अच्छी है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा भवन की सजावट अच्छी है।